हेलो दोस्तों, welcome back to Cumin Curry. आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से मसालेदार मटर मशरूम की सब्ज़ी, जो आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए 200 ग्राम के जितना बटन मशरूम। दोस्तों, ये मशरूम बहुत ही कॉमनली अवेलेबल होते हैं मार्केट में, तो आपको बहुत आसानी से मिल जाएँगे। मैंने इन्हें एक बार अच्छे से धो के कपड़े से पोंछ लिया है। इसको मैं थोड़ा पील करना प्रेफर करती हूँ। इस तरीके से जो एक्स्ट्रा डर्ट होती है वो निकल जाती है। बट अगर आपके मशरूम बहुत ज़्यादा क्लीन है और वाइट है तो आप उनको एज इट इज़ चॉप कर सकते हो। तो मैंने इसको इस तरीके से पील कर लिया। जो इसकी डंठल है, इसका ये जो सबसे नीचे वाला हिस्सा है ये हटा दूँगी मैं, क्योंकि इससे बहुत ही बुरी टेक्सचर आ जाता है। इस तरीके से मैंने चॉप कर लिया और इसी तरीके से हम बाकी के भी कर लेंगे। अब यहाँ पे एक पैन में मैंने वन टेबल स्पून के जितना ये मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल या कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं इस रेसिपी में। आप यहाँ पे घी भी यूज़ कर सकते हो। तो इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून के जितना क्यूमन यानी कि ज़ीरा, एक तेज पत्ता, वन बे लीफ, दो लौंग और एक हरी इलायची, टू क्लोव और वन ग्रीन कार्डमम, एक सिनेमन स्टिक और पाँच से छः काली मिर्च, black peppercorns, two रफली चॉप्ड अनियंस, दो प्याज चॉप किए हुए हैं मैंने रफली, उनको ऐड कर दिया। इनको थोड़ा ब्राउन होने तक हम भूनेंगे। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ, ये मैंने जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का ऐसे पेस्ट बनाया था, ये थ्री टेबल स्पून के जितना मैंने ऐड कर दिया। दोस्तों, मेरा जिंजर गार्लिक का जो पेस्ट था वो थोड़ा थिन था, तो इसलिए तीन टेबल स्पून, अगर आपका थोड़ा थिक है तो आप one two two table spoon ही ऐड करिएगा। यहाँ पे मैंने दो चॉप किए हुए टमाटर ऐड कर दिए। ये हम बेसिकली मटर मशरूम का मसाला ग्रेवी बनाने की तैयारी कर रहे हैं, तो इसीलिए सारी चीज़ों को अच्छे से भून के हम फिर इसको प्यूरे करेंगे। अब यहाँ पे मैंने टू टीस्पून के जितना धनिया पाउडर ऐड किया, वन टीस्पून के जितना ये मैंने ज़ीरा पाउडर ऐड किया और वन बाई फोर टी स्पून के जितना गरम मसाला ऐड किया। वन बाई फोर टी स्पून के जितना हल्दी पाउडर ऐड कर दिया मैंने अभी। और इसमें हम थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे ताकि मसाले जले नहीं, तो मैंने two to three table spoon के जितना पानी ऐड कर दिया।
अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेंगे और मसाले भून लेंगे। हमें बेसिकली टमाटर को गलाना है तो अभी हम नमक भी ऐड करेंगे इसमें। यहाँ पे मैंने स्वादानुसार रेड चिली पाउडर ऐड किया है, जो करीबन वन बाई फोर टी स्पून के जितना मैंने ऐड किया, क्योंकि हमारे जिंजर गार्लिक पेस्ट में ग्रीन चिली थी तो मैंने कम ही ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी मैंने और ऐड किया, करीबन वन बाई एट्थ कप के जितना। और यहाँ पे नमक मैं ऐड कर रही हूँ वन बाई फोर टी स्पून के जितना, जस्ट कि टमाटर गल जाएँ। बाद में मैं सब्ज़ी को टेस्ट करके जितना नमक कम होगा और ऐड करूँगी जब हम फाइनली सब्ज़ी बनाएँगे इस ग्रेवी को यूज़ करते हुए। तो टमाटर को गलाना था, इसीलिए मैंने नमक ऐड किया इस पॉइंट पे। तो हमेशा टमाटर को गलाने के लिए नमक ऐड करना बहुत ज़रूरी है। इसको मैंने कुक किया करीबन पाँच से सात मिनट के लिए, तो टमाटर अच्छे से गल गए और हमारा ये पेस्ट इस तरीके से हो गया। अब इसमें से हम दालचीनी और तेज़पत्ता हटा देंगे और बाकी की सारी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। तो आपको ये ठंडा करके ग्राइंड करना है और इसका हम प्यूरे बना लेंगे। अगर आपको बहुत गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा पानी ऐड करके प्यूरे बना सकते हैं। तो ये मैंने प्यूरे बना लिया। अब उसी बर्तन को मैंने साफ़ करके फिर से चढ़ा दिया गैस पे और इसमें हम ऐड करेंगे अब वन टेबल स्पून के जितना यहाँ मैं घी यूज़ कर रही हूँ। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हो अगर घी नहीं यूज़ करना चाहते। ये हाफ़ टी स्पून के जितना मैंने ज़ीरे का तड़का दे दिया और दो चॉप किए हुए मैंने यहाँ पे प्याज ऐड कर दिए। तो बेसिकली हमने ज़ीरे और प्याज का तड़का दे दिया। जब प्याज थोड़ी सी ब्राउन हो जाए उस पॉइंट पे मैंने थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च ऐड किया है। ये वन बाई फोर्थ टी स्पून के जितना है जस्ट कलर के लिए। और उसी पॉइंट पे आपको मशरूम ऐड कर देना है। दोस्तों जब मशरूम ऐड करें ना तो उस टाइम पे जो आपका फ्लेम है बहुत ज़्यादा लो नहीं होना चाहिए, क्योंकि मशरूम फिर पानी छोड़ने लगते हैं। तो ये याद रखिएगा जब भी मशरूम ऐड करिए तो आपका जो फ्लेम है वो मीडियम हाई होना चाहिए। उसके बाद मैंने आधी कटोरी के जितना हरी मटर ऐड कर दी। इसको एक बार अच्छे से हम टॉस कर लेंगे और फिर इसके बाद हम अपना प्यूरे ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैंने प्यूरे ऐड कर दिया जो हमने मसालों का बनाया था। दोस्तों अगर आपका प्यूरे बहुत गाढ़ा हो तो आप इस पॉइंट पे थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये अंदाज़े वाला काम है, तो इस टाइम पे आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं जितनी भी गाढ़ी पतली सब्ज़ी आपको चाहिए हो। तो मैं थोड़ा सा थिक रख रही हूँ, तो मैंने पानी नहीं ऐड किया है। मैंने प्यूरे बनाते समय जितना पानी ऐड किया था वही है। यहाँ पे मैंने वन बाई फोर टी स्पून के जितना कसूरी मेथी पाउडर ऐड किया और थोड़ा सा सॉल्ट और ऐड कर दिया। शुरुआत पे भी ऐड किया था, अभी भी ऐड किया, तो सॉल्ट टेस्ट करके ही ऐड करिएगा आप। बस इसको कवर कर देंगे, हमारी सब्ज़ी दस मिनट में तैयार हो जाएगी, सात से दस मिनट में। बस बिल्कुल रेडी, आप इसको सर्व कीजिए चपाती के साथ, नान के साथ। तो I hope आप सभी को आज की रेसिपी दोस्तों बहुत पसंद आई हो। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
दोस्तों, बेल आइकन भी याद से प्रेस करिएगा, उनसे क्या होगा, जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी उनके नोटिफिकेशंस आपको तुरंत मिल जाएंगे। और अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ आप सभी से एक नए वीडियो, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।